स्मार्ट फोन की दुनिया की बड़ी कमपनी एपल इस साल के अंग तक अपने तीन नए आईफोन मॉडल्स को लाउंच करने की योशना बना रही का जा रहा है कि एक स्मार्ट फोन जहां आईफोन एक्स की जगहां लेगा बाकी के दो कुछ सस्ते मॉडल्स होंगे हलांकि इन तीनों के डिजाइन आईफोन एक्स जैसा ही होगा ऐसा माना जा रहा है कि आईफोन के दो व्यरिएंट में 5.5 inch की OLED डिस्प्ले होगी जब की तीसरे सस्ते वाले व्यरिएंट में 6.1 inch का LCD पैनल होगा साथ ही तीनों वेरिंट में iPhone X की तरहा नॉच दिया जाएगा और ये iOS 12 के साथ आएंगे iPhone में True Depth Camera और Face ID Unlock System दिया जाएगा ये दोनों ही फीचर्स पिछले साल iPhone में पहली बार पेश किये गए थे अगर रिपोर्ट की मानें तो iPhone X की जगहां लेने वाले स्मार्टफोन में Apple ट्रिपल रियर कैमरा दे सकता है इसके अलावा Apple एशियाई देशों के लिए Dual SIM के वेरिंट में फोन लॉंच करने की योजना बना रहा है अगर ऐसा होता है तो बार्टी बाजार में Apple की लोक्रियता में काफी इजाफा होगा वह यह कीमत की बात करें तो iPhone X की जगहां लेने वाले स्मार्टफोन की कीमत iPhone X के बराबर ही रखी जा सकती है जबकि बागी दो मॉडल्स की कीमत इससे कुछ कम होगी